पहली सदी के पांचवें दशक में तीन अभिनेताओं का जादू दर्शकों के सिर चढ़कर बोल रहा था, राज कपूर, देवानंद और dilip kumar. राज मसखरे और भोलेपन को जीने वाले तथा दर्द को हंसते हुए पी लेने वाले कलाकार माने गए तो देव सही में लोगों के लिए आनंद के देव बन गए। तीसरे dilip kumar ट्रेजडी किंग कहलाए जाने लगे। सही में देखा जाए तो सबसे अधिक मुश्किल है दर्द को चेहरे पर लाना और उसे दर्शकों को दर्द में डुबो देना। ये काम अपने पूरे अभिनय करियर की अधिकतर फिल्मों में करने वाले dilip kumar को करते हुए तो लंबा अरसा हो गया था। लोगों को उम्मीद थी कि वो अपने लोगों को नहीं रुलाएंगे, लेकिन वक्त के आगे किसी की नहीं चलती है। वो तो अपना काम करते आगे बढ़ता जाता है। जाते जाते दिलीप साहब एक बार फिर अपने चाहने वालों को रुला गए और बता गए, ठीक उसी तरह जैसे वो फिल्म आदमी में गाते हैं ना, ना आदमी का कोई भरोसा ना जिंदगी का कोई ठिकाना। अब उन्हें हम सिर्फ महसूस करेंगे, वो हमारी यादों में जिंदा रहेंगे अपनी फिल्मों के जरिए, अपने अभिनय के जरिए। आशंका तो तब भी हैरान करने लगी थी जब देवानंद की फिल्म हम दोनों रंगीन होकर फिर से रिलीज हो गई थी। तब देव साहब जीवित थे। उन्होंने यूसुफ साहब को फोन लगाया, सायरा जी ने फोन उठाया तो दुआ सलाम हुई। फिर हाल पूछने के बाद उन्होंने बताया कि मेरी फिल्म रंगीन होकर फिर से रिलीज हो रही है, इसलिए मैं प्रीमियर में ज़रूर आपको बुलाना चाहता हूँ, आप ज़रूर तशरीफ़ लाएं। ये बात सुनने के बाद सायरा जी ने फ़ोन यूसुफ साहब को दे दिया और बताया कि देव साहब का फ़ोन है। उन्होंने फ़ोन हाथ में लिया, पर कुछ कहने सुनने के बजाय वो सिर्फ हंसते रहे। वो कुछ समय तक लगातार हंसते रहे। कुछ पल ऐसे ही बीता तो सारिया जी ने उनसे फ़ोन ले लिया और देव साहब से कहा कि मैं कुछ समय बाद आपसे बात करूंगी। उसी वक्त देव साहब को लगा कि कुछ गड़बड़ ज़रूर है और उनकी तबीयत ठीक नहीं है। dilip kumar ने ख्याति पाई ट्रेजडी किंग की, लेकिन सही मायने में वो अभिनय के हर रंग को जीने में माहिर थे। उनकी इन्हीं खासियतों की वजह से इस सदी के महानायक अमिताभ बच्चन ने भी कहा कि यदि उनके साथ और बाद की पीढ़ी का कोई अभिनय करता तो मैं दिलीप साहब की कॉपी नहीं करता तो वो झूठ बोलता है। राजकुमार ने प्रेम रोग के एक सीन में ऋषि कपूर से कहा कि यूसुफ की नकल कर दो, हमारा काम हो जाएगा। अपने अभिनय सफर में dilip kumar ने कुल 60 फिल्में की हैं, जिनमें दो में वो मेहमान भूमिका में थे। 1944 से शुरू हुआ उनका अभिनय सफर 1998 तक चला। उनकी अंतिम रिलीज फिल्म थी किला, जिसमें उन्होंने डबल रोल किया। इसके बाद वो निर्देशन में आ गए थे। लॉरेंस डिसूजा की फिल्म कलिंगा का निर्देशन भी उन्होंने किया, लेकिन काफी समय बाद होने के बावजूद उनका एक ख्वाब अधूरा रह गया। उन्होंने कर्मा और मुसाफिर में गीत गाए, गंगा यमुना के निर्माता बने। गंगा यमुना और लीडर के लेखक वही थे।
अपने लंबे अभिनय सफर में कुल साठ फिल्में करके वो अभिनय की पाठशाला हो गई थी। उन्हें फिल्मों में खुद को दोहराना पसंद नहीं था। वो अच्छी तरह जानते थे कि एक अभिनेता की पूंजी उसकी प्रतिभा, शरीर और व्यवहारिक बुद्धि होती है। अभिनेता के रूप में नहीं, इंसान के रूप में भी उनकी ख्याति दुनिया भर में रहती है। dilip kumar का असली नाम मोहम्मद यूसुफ सरवर खान था। उनके पिता फलों के व्यापारी थे। सीमा प्रांत के राज्यों से कारोबार बढ़कर दूर तक पहुंच जाएगा। वो मुंबई आ गए थे, लेकिन कुछ समस्या थी तो परिवार नासिक के देवलाली में बसा था। वहां मुसीबत आई तो परिवार बम्बई आ गया। यहाँ अंजुमे इस्लाम हाई स्कूल, विल्सन और खालसा कॉलेज में वो पढ़े। एक बार काम करने के सिलसिले में यूसुफ साहब को नैनीताल जाना पड़ा। उनकी मुलाकात मशहूर अभिनेत्री और बॉम्बे टॉकीज के मालकिन देविका रानी से हुई। संयोग से देविका रानी के परिवार मित्रा डॉक्टर मसानी उन्हें लेकर देविका रानी के पास गए। थोड़ी देर की मुलाकात में ही yusuf khan बन गए और अभिनेता dilip kumar कुछ वर्षों में छा गए अभिनय की दुनिया में। पिछले कई वर्षों से dilip kumar की तबीयत बिगड़ती बनती रही और आखिरकार काल के क्रूर हाथों ने इस अजीम शख्सियत को हमसे छीन लिया। dilip kumar तो चले गए, लेकिन रूपले पर्दे पर निभाई गई उनकी भूमिकाएं आने वाली पीढ़ियों को हिंदी फिल्मों में समृद्धि का एहसास कराती रहेंगी। उदारता नायर द्वारा प्रस्तुत dilip kumar की आत्मकथा वजूद और परछाई में उनकी पत्नी saira banu ने बताया, बहुत कम लोग जानते हैं कि dilip kumar को पढ़ने का कितना जबरदस्त शौक था। कोई उपन्यास हो, नाटक हो या जीवनी, क्लासिक साहित्य से उनका प्यार हर चीज से बढ़कर था। उर्दू, फारसी और अंग्रेजी साहित्य की कितनी ही किताबें हमारे बुक शेल्फ पर रखी हुई हैं, उनकी शोभा बढ़ाती हैं। मुझे आदत सी पड़ गई कि उनकी हर रात टेबल लैंप की रोशनी में बड़े चाव और लगन से कुछ न कुछ उन्हें पढ़ते देखूं। कई बार तो बोर तक होती थी। हम मुंबई में अपने घर में हूँ या फिर जम्मू कश्मीर के दूर दराज से किसी डाक बंगले में, कुल्लू मनाली, स्विट्जरलैंड या दुनिया के किसी भी हिस्से में हो, वो पढ़ने का अपना शौक नहीं छोड़ते थे। ऐसे लगता था जैसे कोई बच्चा अपने मनपसंद खेल में मगन हो। मेरे बार बार कहने और बहुत पीछे पड़ने के बाद हाथ की किताब छोड़ने के लिए राजी होते थे। Eugene O'Neill, Joseph Conrad, Fyodor Dostoevsky, Texin उनके सबसे पसंदीदा लेखक थे। अगर उनके हाथ में कोई किताब नहीं होती थी तो पक्की मान जाइए कि वो किसी स्क्रिप्ट या सीन को पढ़ने में डूबे हुए हैं जिसकी अगली सुबह शूटिंग होने वाली थी। वो एक समय में एक फिल्म में ही काम करते थे। इतना ही नहीं, अभिनेता मनोज कुमार भी कहते हैं कि दिलीप साहब की शख्सियत ये थी कि आप उनका दिल अच्छे काम से जीत सकते हैं, ना कि चमचागिरी करके। वो कड़ी मेहनत के प्रोडक्ट रहे हैं। इतना ही नहीं, स्टारडम और कड़ी मेहनत का प्रोडक्ट होना दोनों अलग चीज़ें हैं। जब मैं भगत सिंह पर आधारित फ़िल्म शहीद पर रिसर्च कर रहा था, उस समय क्रांति का आइडिया मेरे दिमाग में आ गया। मुझे पता चल गया कि मराठा साम्राज्य की नौसेना के प्राथमिक सेना नायक कन्होजी आंग्रे समुद्र में अंग्रेज़ों और पुर्तगालियों को खड़े नहीं रहने देंगे। इस बात को ध्यान में रखते हुए दिलीप साहब के किरदार को कन्होजी आंग्रे जैसा बनाया। उस दौरान दिलीप साहब पाँच छः सालों से कोई फ़िल्म नहीं कर रहे थे। एक दिन मैंने उन्हें फ़ोन करके कहा कि साहब, एक बोगस सी कहानी है, उसके लिए आप फिट हैं। उन्होंने कहा, करते हैं। फ़िल्म लिखने के बाद फ़ोन किया तो उन्होंने अगले दिन बुला लिया। बड़े भाई नूर साहब की तबीयत उन दिनों ख़राब थी। उन्होंने कहा कि भाई साहब बीमार हैं, मुझे अस्पताल जाना है, कहानी को तीन घंटे लगेंगे। मैंने कहा, दिलीप साहब, जिस कहानी को सुनने में तीन घंटे लगेंगे वो कहानी नहीं होती है, कहानी वो होती है जो दो मिनट में सुनाई जाए। मैंने उन्हें दो ढाई मिनट में आइडिया सुना दिया। वो थोड़ी देर खामोश रहे, फिर उन्होंने कहा, ज़मीन बड़ी उपजाऊ है। मैंने कहा, तो मेहनत से हल चलाएँगे तो फसल भी अच्छी होगी। रिलीज़ के बाद फिल्म सुपरहिट गई थी।